स्वागत है आप सभी का एक न्यू वीडियो पर। देखिए, अगर आपने भी एमपी बोर्ड में रुक जाना नहीं योजना का फॉर्म भरा हुआ है, यानी कि आप किसी कारण से दो से ज़्यादा सब्जेक्ट में फेल हो गए थे इस बार के एमपी बोर्ड एग्जाम में, तो ऐसे में आपको परेशान नहीं होना है। आपकी अपनी दिक्कत रह सकती है, हो सकता है कि आप बीमार हो गए हो, आप पढ़ाई नहीं कर पाए हो, आपके घर में कोई और दिक्कत आ गई हो, पर ऐसे में आपको परेशान नहीं होना है, डिमोटिवेट नहीं होना है। एमपी बोर्ड में आपको बहुत ही अच्छा ऑप्शन दिया जाता है एंड सिर्फ और सिर्फ एमपी बोर्ड में ही आपको ये ऑप्शन दिया जाता है, यानी कि रुक जाना नहीं योजना के एग्जाम का ऑप्शन आपको दिया जाता है। अब इसके जो फॉर्म है वो भरने स्टार्ट हो गए थे एंड इसकी जो एंड डेट थी वो भी पाँच मई थी, यानी कि जिन बच्चों को भी एग्जाम देने हैं वो अभी तक फॉर्म भर चुके होंगे। अब उनकी तरफ से डाउट ये आ रहा था कि रुक जाना नहीं योजना एग्जाम का Admit Card कब तक आएगा, इसका एग्जाम सेंटर कहाँ पर रहेगा, क्या बोर्ड एग्जामिनेशन में जो सेंटर था वही सेम रहेगा। तो इन्हीं सभी डाउट्स के आंसर मैं आपको आगे करता हूँ, वीडियो में एंड तक बने रहिए, नहीं तो सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन आइकन जरूर से ऑन करके रखिएगा। एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन की सारी अपडेट्स मैं आपको टाइम पर देता रहूंगा। अब देखिए, रुक जाना नहीं एग्जाम्स एमपी ओपन बोर्ड की तरफ से कंडक्ट करवाए जाते हैं एंड ये एक ईयर में दो बार होते हैं, यानी कि पार्ट वन एंड पार्ट टू। अभी आप जो एग्जाम दोगे मई में वो रहेंगे part one and part two होते हैं इसके दिसंबर में, यानी कि जो बच्चे पार्ट वन में पास नहीं हो पाते हैं वो पार्ट टू के एग्जाम देके भी पास हो सकते हैं, पर उसका कोई सेंस होता नहीं है। तो आपको अपना मेन फोकस रखना है पार्ट वन पर, जो कि अभी मई में हो रहे हैं। इसका जो टाइम टेबल है वो भी जारी कर दिया है एमपी बोर्ड ने। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको दे दूंगा, आप चेक कर सकते हैं। बीस और इक्कीस तारीख से टेंथ और ट्वेल्थ के रुक जाना नहीं एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, तो आपको अपनी तैयारी शुरू कर देनी है। इसके ऊपर मैंने एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज भी स्टार्ट करी है। अगर आपको नहीं पता है तो मैं हर एक सब्जेक्ट के आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड कर रहा हूँ, जिसका कॉस्ट है हंड्रेड रुपीज़, यानी कि पर सब्जेक्ट आपको सौ रुपये देने पड़ेंगे। एंड मैं आपको सिर्फ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा जिसके मैक्सिमम चांसेस रहेंगे जो कि आपके एग्जाम में आएंगे। अगर आपको पास होना है, आपको कम टाइम में अच्छी तैयारी करनी है, तो आप मुझे टेलीग्राम पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आपको अपना नाम बताना है, टेंथ और ट्वेल्थ बताना है, कहाँ से आप हैं, किन सब्जेक्ट के आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए, ये सारी चीज़ें आप मुझे जैसे ही भेजेंगे मैसेज के थ्रू मैं आपको इसका रिप्लाई दूंगा, मैं आपको प्रोसेस वगैरह बताऊंगा। आपको पेमेंट करनी रहेगी, देन आप पीडीएफ के अकॉर्डिंग भी पढ़ाई कर सकते हैं, उसको आप पढ़ के पास बड़े ही आराम से हो जाओगे। काफ़ी सारे बच्चों को मैं ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुका हूँ। अब अपन ये बात करते हैं कि इसके जो Admit Card है वो कब तक आएंगे। तो देखिए, फॉर्म भरने की डेट मैंने आपको बताई थी, पाँच तारीख इसकी एंड डेट थी, यानी कि पाँच तक आप इसका फॉर्म भर सकते थे। अब तो इसके फॉर्म भरने बंद हो गए हैं, यानी कि अब इसके जो Admit Card है वो बनने स्टार्ट हो गए हैं। एंड आपके एग्जाम के टाइम टेबल के अकॉर्डिंग देखा जाए तो बीस और इक्कीस तारीख से आपके एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं एंड आपका जो Admit Card है वो कब तक जारी हो जाएंगे। तो जो नियम है वो तो ऐसा है कि एक हफ्ते पहले आपका Admit Card जारी हो जाने चाहिए। तो बीस से अगर आपका एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं तो उसके एक हफ्ते पहले आपके जो Admit Card है वो जारी हो जाएंगे। एंड अगर डेट्स की बात करें तो बारह से पंद्रह के बीच में आपको जो Admit Card है वो आ जाएंगे। एक हफ्ता अपन नहीं भी माने तो पाँच दिन पहले आपका Admit Card किसी भी कंडीशन में जारी कर दिए जाएंगे। अभी इसका Admit Card जारी नहीं होंगे, आप अगर चेक करना चाहें तो आप कर भी सकते हैं। मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ कि कैसे आपको अपना Admit Card download करना है। एंड इसका जो Admit Card रहेगा उस पर आपका प्रिंसिपल के सिग्नेचर वगैरह की कोई भी जरूरत नहीं है। डायरेक्ट आप अपना Admit Card प्रिंट करवा के एग्जाम सेंटर पर जाओगे तो आपको एंट्री दी जाएगी। एंड काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि इसका एग्जाम सेंटर कहाँ पर आएगा, तो जब भी आपका Admit Card जारी किए जाएंगे आपका Admit Card पर एग्जाम सेंटर मेंशन रहेगा। अब यहाँ पर कंफ्यूजन ये हो रहा था कि हमारा जो एग्जाम सेंटर है वो सेम रहेगा बोर्ड एग्जामिनेशन जैसा ही, यानी कि जहाँ पर हमने बोर्ड एग्जामिनेशन दिया था क्या वहीं पर हमें इसके भी एग्जाम देने होंगे। तो ऐसा इसका कोई भी कंफर्मेशन नहीं रहता है, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस होते हैं। आपका एग्जाम सेंटर वो भी हो सकता है जहाँ पर आपने बोर्ड एग्जामिनेशन दिए थे, एंड आपका जो एग्जाम सेंटर है वो चेंज भी हो सकता है। वो सब डिपेंड करता है कि Admit Card में क्या आ रहा है। वैसे तो चेंज हो सकता है, चांसेस यही रहते हैं कि चेंज हो जाता है, क्योंकि अब सारे बच्चे एक ही जगह पे बैठ के एग्जाम देते हैं, क्योंकि रुक जाना नहीं योजना के काफ़ी कम बच्चे फॉर्म भरते हैं। तो वो तो Admit Card के आने के बाद ही आपको समझ में आएगा कि आपका एग्जाम सेंटर कहाँ पर आ रहा है। अब Admit Card आपको कैसे चेक करना है, कैसे डाउनलोड करना है, उसकी प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ। आपको अपना ब्राउजर ओपन करना है, यहाँ पर आपको सर्च करना है M P S O S dot N I C, यानी कि एम पी ओपन बोर्ड की वेबसाइट है। आपका जो Admit Card है वो एम पी बोर्ड की वेबसाइट पर नहीं आएंगे एंड आपका जो रिजल्ट है वो भी एम पी बोर्ड की वेबसाइट पर नहीं आएगा। जो भी चीज़ें आएंगी आपके रुक जाना नहीं योजना के एग्जाम्स की वो यहीं पर आएंगी, इसी वेबसाइट पर आएंगी। फर्स्ट नंबर की वेबसाइट आप ओपन करेंगे, कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। काफ़ी कोई खास वेबसाइट नहीं है ये, आपको बेसिक सा इंटरफेस दिखेगा। यहाँ पर आपको एक छोटा सा ऑप्शन दिखेगा Admit Card का। यहीं पर आपको टाइम टेबल का ऑप्शन भी दिख रहा होगा, आपको रिजल्ट का ऑप्शन भी दिख रहा होगा। अभी आपको Admit Card चेक करना है तो इस पर आप जैसे एंटर करेंगे तो अभी कोई भी सर्वर्स आपके सामने नहीं आएंगे, क्योंकि अभी Admit Card जारी नहीं किए गए हैं। जैसे ही आपके Admit Card जारी होंगे, डेट मैंने आपको बताई दी है, 12 से 15 मई के बीच में आपके जो Admit Card है वो जारी कर दिए जाएंगे। जैसे ही जारी होंगे आपको इसी वेबसाइट पर आना है, आपका रोल नंबर आपसे पूछा जाएगा। आप जैसे इनपुट करेंगे, सबमिट करेंगे, आपका जो Admit Card है वो आपके सामने आ जाएगा। कुछ इस टाइप का इंटरफेस होता है इसका Admit Card का, ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं होता है। तो अभी तो आप अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, काफ़ी कम टाइम आपको दिया गया है, क्योंकि आपके बाद हो रहे हैं सप्लीमेंट्री एग्जाम एंड आपके एग्जाम इस बार पहले हो रहे हैं, जबकि आपके एग्जाम हर बार बाद में करवाए जाते थे। पर टाइम कम बचा हुआ है एंड आपको कम टाइम में अच्छी तैयारी करनी है। एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगर आपको चाहिए तो आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं आपको अपनी आईडी दे दूंगा, कमेंट में पिन भी कर दूंगा। बाकी अगर आप अपने हिसाब से पढ़ना चाह रहे हैं तो परीक्षा बोध परीक्षा दिन आपके नोट्स या फिर एनसीईआरटी किसी से भी आप तैयारी कर सकते हैं, पर तैयारी अब आपको अच्छे से करनी है क्योंकि आपके पास आखिरी मौका है। बाकी Admit Card जैसे ही आएंगे उसकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको वीडियो के थ्रू दे दूंगा। आज की वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझसे Insta पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।